हाय, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अरूप है और स्वागत है आप लोगों का फिर से एक बार मेरे YouTube channel share with Arup में। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज इस पर मैंने ज़्यादा स्क्रिप्ट भी नहीं लिखा है, बस नॉर्मली वीडियो बना रहा हूँ और शायद इस तरह के टॉपिक पे आज से पहले आपने यूट्यूब पे कोई वीडियो भी नहीं देखा होगा और शायद ये भी हो सकता है कि इस वीडियो को देखने के बाद मेरे कुछ दोस्त हो सकते हैं जो मेरे इस यूट्यूब चैनल को छोड़ के हमेशा हमेशा के लिए चले भी जा सकते हैं, अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं अनसब्सक्राइब होने का डर नहीं रखता हूं, क्योंकि जिसके सर पे ईश्वर का हाथ होता है उसे इन सब चीज़ों से डर नहीं लगता है, क्योंकि सच्चाई तो सच्चाई होता है, वो आज नहीं तो कल आपके सामने ज़रूर आ जाएगा। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, क्या Norteast के लोग भी बाहरी लोगों के साथ भेदभाव करते हैं? क्या Norteast पे भी बाहर से जब लोग आते हैं क्या उनके साथ भी Norteast के लोग भेदभाव करते हैं? क्या आपने इस बारे में कभी सोचा है? तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा डिस्क्लेमर देना चाहता हूं इस वीडियो को लेके। इस वीडियो का मकसद किसी भी तरह का समाज में सांप्रदायिक भेदभाव फैलाना बिल्कुल नहीं है। इस वीडियो का मकसद सिर्फ यही है कि डिस्कस करना और, अ, भविष्य में आगे जाके हमारे, अ, देश के खुद के लोग अपने ही देश के लोगों के साथ, अ, भेदभाव ना करें, ये बताना है। तो दोस्तों, ताज़ा अपडेट के अनुसार ये खबर मिली है कि Norteast के सभी स्टेट के जो लीडर्स हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी और अमित शाह को ये रिक्वेस्ट किया है कि Norteast के लोगों के साथ जिस तरह से नस्ल भेद जो टिप्पणी होती है, घटनाएं होती है, उस पर ध्यान दें और उस पर कुछ एक्शन ले, इस तरह की रिक्वेस्ट की गई है। लेकिन दोस्तों, मैं आप लोगों से पूछता हूँ, मैं खुद भी Norteast से हूँ और अगर आप भी Norteast से हैं तो मैं आप लोगों से पूछता हूँ, क्या आप सोचिए एक बार कि जो Norteast में जो बाहर से लोग आते हैं, क्या Norteast पे भी कुछ लोग ऐसे नहीं हैं जो बाहर के लोगों के साथ भेदभाव करते हैं हमारे Norteast में? आप अपने दिल पे हाथ रख के सच बोलिएगा, कमेंट करके मुझे बताइए। दोस्तों, मैं खुद Norteast Assam से हूं और मैं आज अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों को कुछ मेरी जो पर्सनल एक्सपीरियंस है भेदभाव वाली, वो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, Norteast के लोगों का अक्सर ये शिकायत रहता है कि जब भी वो लोग बाहर जाते हैं तो उन लोगों के साथ भेदभाव वाली शिकायत होती है, तो अक्सर वो लोग ये कंप्लेन करते रहता है और जिस चीज़ का मैं विरोध करता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए उन लोगों के साथ। लेकिन मैं खुद, जब भी मैं खुद ये जो अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जब भी मैं खुद अपने असम से अपने, अ, पड़ोसी राज्य में जाता हूँ, यानी कि मैं, अ, असम से Norteast के अंदर ही दूसरे राज्य में जाता हूँ, तब मुझे भी वो भेदभाव वाली जो फीलिंग्स मैंने एहसास किया है मैंने। अब कैसा भेदभाव, जैसे कि उसमें रंग को लेकर कुछ भेदभाव नहीं है कि र-, मेरे रंग को लेकर कोई टिप्पणी हुआ, ऐसा नहीं है। मतलब मुझे ये एहसास दिलाया गया कि मतलब मेरे साथ ऐसी हरकतें हुई कि, अ, मुझे एहसास दिलाया गया कि तुम यहाँ के नहीं हो, तुम दूसरे स्टेट के हो, तुम बाहर के हो, तुम यहाँ के इंडिजिनस पीपल नहीं हो, तुम बाहर के लोग हो, तुम यहाँ के ट्राइबल लोग नहीं हो, तुम बाहर के नॉन ट्राइबल लोग हो। तो मतलब इस तरह का जो मुझे पराया वाला फीलिंग जो मतलब एहसास कराया गया है, तो ये, ये क्या है? ये एक तरह से आप इसको भी एक भेदभाव कर सकते हैं, कह सकते हैं। क्योंकि देखिए, आप अपने ही देश में अगर आपको खुद ही कोई अगर पराया मतलब एहसास कराए, क्योंकि ये देश हमारा है, हम कहीं भी आसानी से इसमें घूम सकते हैं। लेकिन आपको खुद ही यहाँ पराया फील कराया जा रहा है कि तुम ये नहीं, तुम वो हो, तुम उधर के हो। तो ये कहीं ना कहीं ये भी एक तरह से जो भेदभाव आप कह सकते हैं। और ख़ासतौर पे कुछ पहाड़ी इलाके हैं जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, डायरेक्टली मैं किसी को नाम से आरोप नहीं लगा सकता क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं है, प्रूफ नहीं है। तो आ, पहाड़ी इलाके कुछ ऐसे होते हैं जिस पे इस तरह की घटनाएँ मैंने मतलब फील की है, तो स्टेट है तो उसमें ख़ासतौर पे आपको कुछ नाम से बुलाया जाएगा, कुछ ऐसा आपको एक उनका लोकल आपका उनका जो नाम है उससे आपको बुलाया जाएगा और आपको मतलब ऐसा फील कराया जाएगा कि आप यहाँ के नहीं हो, आप बाहर के हो। तो ये भी मेरा अगर पर्सनल एक्सपीरियंस में मैं कहूँ तो ये भी मुझे लगता है कि ये कहीं ना कहीं ये भी एक तरह सा एक तरह का भेदभाव है। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि देखिए इस तरह के जो मामले होते हैं, इस तरह के मामले में कोई एफआईआर कोई दर्ज करता ही नहीं है। कौन ऐसा झमेला में फंसना चाहेगा एफआईआर दर्ज करा के? कोई इस तरह के जो कंप्लेन, कोई इसका रिकॉर्ड ही नहीं है, मतलब इस तरह की चीज़ें भी होती है। तो ये आपको रिकॉर्ड आप कहीं भी ढूंढ लीजिए, आपको इसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिलेगा। और अगर आपको लगता है कि मैं हवा हवाई बात कर रहा हूँ, बस ऐसे ही कुछ भी बोल रहा हूँ, तो आप अगर आपको अगर देखना ही है मैं अगर सच बोल रहा हूँ झूठ या झूठ बोल रहा हूँ, तो आप कुछ देर वेट कीजिए, इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पे आप चेक कीजिएगा, बहुत सारे आपको इस वक्त जो बाद में आपको ऐसे लोग मिलेंगे जो ये खुद बताएंगे कि Norteast में आने के बाद कुछ Norteast के लोग भी ऐसे हैं जिन लोगों ने उनके साथ भेदभाव किया, उन लोगों के उन लोगों के साथ ऐसा बर्ताव किया, उनको लगा कि वो पराये हैं, इस तरह का उनको महसूस हुआ। ऐसे बहुत सारे कमेंट मिलेंगे और पहले भी मुझे अपने वीडियोस पे मतलब इस तरह के कमेंट मिले हैं, तो इसलिए मैं इस वीडियो को बनाने के लिए मजबूर हूँ इस वीडियो को बनाने में। तो दोस्तों भेदभाव का मतलब क्या है? इंडिजिनियस पीपल, इंडिजिनियस का, इंडिजिनियस पीपल का मतलब क्या है? मतलब सबसे पुरानी जाति या फिर कह लीजिए सबसे पुराने लोग। तो सिर्फ रंग रूप को लेके ही भेदभाव नहीं होता है। अगर आपको अपने ही देश में, अगर आपको अपने ही राज्य में या फिर कह लीजिए आप, आपके देश में दूसरे राज्य में अगर आपको कोई ये एहसास दिलाए कि तुम यहाँ के नहीं हो, तुम बाहर के हो, तो ये भी एक तरह से भेदभाव ही है। तो भेदभाव तो भेदभाव होता है, चाहे वो किसी भी तरह का हो। और अगर दोस्तों आप इस तरह के अगर घटनाओं के अगर आर्टिकल इंटरनेट पर चेक करेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर मतलब इस तरह की चीज़ों पे कोई आर्टिकल लिखता भी नहीं है और लिखे, लिखेगा भी कैसे? किसी को के पास अगर सबूत होना पड़ेगा किसी के पास तब जाके तो वो लिखेगा। कोई डेटा नहीं है, कुछ कंप्लेन नहीं है, कोई रिपोर्ट नहीं है, कोई इस तरह की चीज़ों पे ऐसे ही कैसे लिख देगा? तो मतलब आज हालत ये है, मतलब इन सब चीज़ों पे अगर हम मतलब बात नहीं करते हैं, मतलब इतना दब चुका है ये बात कि आज हालत ये है कि जब Norteast की लड़कियां जब बाहर जाती है, मतलब ट्रेनों से बाहर जाती है, ये पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं अपना, कि उनको अपना कभी-कभी अपना मुंह छुपा कर जाना पड़ता है। मुंह छुपाना इसलिए पड़ता है कि बाहर के लोग अगर कोई देख लेता है, कोई बदमाश देख लेता है उन लोगों को, तो मतलब कुछ नेगेटिव कमेंट्स कर देता है, कुछ गलत सलत बोल देता है। तो ये मतलब पूरा अब डर का माहौल बना हुआ है, तो एक नेगेटिव मैसेज फैल रहा है पूरे समाज में। तो मतलब मुझे तो लगता है कि ये जो समय है ये इस वक्त मतलब हर किसी को अपनी गलती स्वीकार करने का, अगर आपने भी अगर गलती किया है तो स्वीकार कर, करके आगे बढ़ने का है।
मतलब खुद ऐसा नहीं है कि खुद विक्टिम बन के सहानुभूति लेना, ये इस तरह से मतलब चीज़ें सॉल्व नहीं होगा। अगर गलती किया है तो दोनों हाथ जोड़ के इस वक्त माफ़ी मांगने का समय है और गले मिलने का समय है कि हमने भी गलती किया है, आपने भी गलती किया है, माफ़ करो और आगे बढ़ो, मतलब प्यार बांटो। तो दोस्तों मेरे इस वीडियो का मकसद किसी भी मतलब ट्राइबल पीपल के सेंटीमेंट को हर्ट करना बिल्कुल नहीं है, उन्हें दुख पहुंचाना बिल्कुल नहीं है। बस मेरे इस वीडियो का मकसद यही है कि ट्राइबल पीपल या फिर कह लीजिए जो इंडिजिनस पीपल है वो अगर अपने ही Norteast में अगर नॉन इंडिजिनस पीपल या फिर कह लीजिए नॉन ट्राइबल लोगों के साथ अगर भेदभाव करता है, अगर इस तरह की घटना आपके सामने आती है तो आप इसे रोक के सामने आकर इसको रोकने की कोशिश करें। नहीं तो आप देखिए अगर इस तरह की अगर घटना होती रहेगी तो ये जो दूरियां है बाहरी लोगों के साथ, Norteast के लोग के लोगों के साथ और ये बाहरी लोगों के साथ जो ये दूरियां है ये बढ़ती ही जा रही है। और आज हालत ये है कि Norteast के बारे में लोगों के दिमाग में इतना नेगेटिव थॉट्स घुस चुका है कि लोग मतलब अब Norteast आने से पहले मतलब अगर सोचते हैं मतलब क्या होगा नहीं होगा, मतलब एक अलग सा मतलब नेगेटिव जो मतलब फेक जो आप मतलब झूठा डर का माहौल फैला हुआ है, ये आप कह सकते हैं। और अगर दोस्तों आप सोचते हैं कि नरेंद्र मोदी या फिर अमित शाह को बोलने से या फिर सख्त से सख्त कानून लाने से जो नस्ल भेद वाली जो ये घटनाएं हैं ये रुक जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप गलत हैं, क्योंकि देखिए हमारे देश में रेप का भी स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट कानून है, सख्त से सख्त कानून है, लेकिन हमारे देश में रेप रुका क्या? एक तरह से कहा जाए तो हर रोज़ ही होता है, मतलब इस तरह की घटना सामने आती है। तो ये जो दोनों घटनाएं ये जो सेम है, तो इसे रोकने के लिए कोई कानून की मतलब कानून से इसे आप ये रोक सकते हैं, इसे हमें आपस में समाज में खुद सुलझाना पड़ेगा इसे। तो दोस्तों इस पूरे वीडियो के बाद अभी कुछ लोग मुझे कमेंट करके नीचे कहेंगे कि तुझे 302 दफ़ा लगाऊंगा, ये वो ये बहुत सारे एफ आई आर दर्ज करूँगा, ये कमेंट करेंगे। तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ, देखो भाई मैंने इस वीडियो में किसी भी तरह के जो किसी भी ट्राइबल पीपल का जो सेंटीमेंट को, भावनाओं को उनको ठेस नहीं पहुँचाया है और मैं अंजाम से नहीं डरता हूँ। अगर अंजाम से अगर मैं डरता तो इस तरह के टॉपिक पे मैं कभी वीडियो नहीं बनाता। जिस तरह से इस देश में हर व्यक्ति को अपनी बोलने की आज़ादी है, अपनी मर्यादा में रह के वो अपना जो बात है सामने रख सकता है लोगों के, तो ठीक उसी तरह मैंने भी अपनी जो मेरा जो राय है वो मैंने आप लोगों के सामने रखा। बाकी आपका भी इस मामले में क्या राय है आप भी हमें नीचे कमेंट करके बिल्कुल खुल के बता सकते हैं बिना कोई गाली गलौज किए। बाकी वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को फेसबुक और व्हाट्सएप पे भी शेयर जरूर कीजिए। और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।